हेलो वीवर, हमारे यूट्यूब चैनल Crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है मौसमी फ्रूट के बारे में, जो आपके हाई ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं, उच्च रक्तचाप को हम hypertension और high BP भी कहते हैं। यह एक शांत ज्वालामुखी की तरह होता है, जिसमें ऊपर से तो कोई लक्षण दिखाई नहीं देते, लेकिन अगर यह ज्वालामुखी फट जाता है तो यह जानलेवा भी हो सकता है। इसमें व्यक्ति को हार्ट अटैक आ सकता है या लकवा भी हो सकता है। इसलिए समय रहते इस बीमारी का इलाज शुरू कर देना चाहिए ताकि हमें बाद में पछताना ना पड़े। आप इसका इलाज कुछ मौसमी फलों के द्वारा शुरू कर सकते हैं। आज हम आपके लिए Crazy India की तरफ से इस वीडियो में ऐसे कुछ फलों के बारे में बताएंगे जिनको खाकर आप high BP और cholesterol की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। ये साधारण और सस्ते मौसमी फल अगर हम नियमित रूप से अपने जीवन में खाने शुरू कर देंगे तो हार्ट अटैक, ब्लड प्रेशर, cholesterol की समस्या से छुटकारा पा सकेंगे। ज़रूर खाना शुरू करें ये फल। सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे कि high BP होता क्या है। आइए जानते हैं high BP के बारे में। जब आपका Systolic BP 140 mmhg या इससे ऊपर और Diastolic BP 90 mmhg या इससे ऊपर हो जाता है, तब इसे high BP या hypertension कहते हैं। हर व्यक्ति का रक्तचाप हर घंटे और प्रत्येक दिन बदलता रहता है। उच्च रक्तचाप के लक्षण, क्या-क्या लक्षण होते हैं इसमें? Hypertension होने पर कोई बड़ा लक्षण सामने नहीं आता, बल्कि इसमें रक्तचाप बढ़ने से रोगी के सिर में बहुत अधिक दर्द होने लगता है और उसे गुस्सा भी ज़्यादा ही आने लगता है। कभी-कभी उसे धुंधला भी दिखाई देने लगता है। जिन लोगों के परिवार में यह बीमारी पहले से है या उनका वजन बढ़ता जा रहा है या ज़्यादा है, उनको 20 साल की आयु के बाद साल में कम से कम एक बार अपना बीपी ज़रूर टेस्ट करवाना चाहिए। अब आपको उन फलों के बारे में बताते हैं जिनको अपने आहार में शामिल करके आप hypertension और cholesterol जैसी बीमारी का इलाज घर बैठे ही शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले एप्पल। उच्च रक्तचाप के मरीज को हर रोज़ सुबह खाली पेट दो सेब खाने चाहिए।
इससे पेशाब खुलकर और जल्दी आएगा। इससे शरीर का नमक भी बाहर निकल जाता है और गुर्दों को आराम मिलता है। सेकंड है लेमन, नींबू। हृदय की कमजोरी को दूर करने के लिए नींबू में विशेष गुण पाए जाते हैं। इसके निरंतर प्रयोग से रक्त वाहिनियों में लचक और कोमलता आ जाती है और इनकी कठोरता दूर हो जाती है। इसलिए उच्च रक्तचाप जैसे रोग को दूर करने में नींबू उपयोगी है। इससे बुढ़ापे तक हृदय शक्तिशाली बना रहता है और हार्ट अटैक का भय नहीं रहता है। कैसा भी ब्लड प्रेशर हो, पानी में नींबू निचोड़कर दिन में कई बार पीने से लाभ मिलता है। सुबह सुबह एक नींबू का रस गर्म पानी में मिलाकर पीने से बहुत सारे फायदे होते हैं। मौसमी यानी नारंगी। उच्च रक्तचाप में दो नारंगी हर रोज खाते रहने से रक्तचाप सामान्य रहेगा। नित्य प्रातः भूखे पेट, खाली पेट एक गिलास नारंगी का जूस पिएं और रात को सोते समय एक गिलास गर्म दूध पिएं। इनमें पोटाशियम और कैल्शियम पाया जाता है। पोटाशियम और कैल्शियम की मात्रा बढ़ाकर रक्तचाप कम किया जा सकता है, जो नारंगी और दूध के सेवन से बढ़ जाते हैं। ये मिनरल्स उच्च रक्तचाप के जिम्मेदार सोडियम का स्तर बढ़ने से किडनी को होने वाले नुकसान से बचाते हैं। आंवला। रक्तचाप के रोगी के लिए आंवले का उपयोग लाभदायक है। इसमें सोडियम कम करने की क्षमता होती है। यह रक्त बढ़ाने और साफ करने में भी सहायक है तथा इससे शरीर को आवश्यक फाइबर भी मिलता है। आंवले का मुरब्बा नित्य प्रातः खाने से उच्च रक्तचाप ठीक हो जाता है। बनाना, केला। केले में सोडियम कम होता है और पोटेशियम अधिक होता है, जो उच्च रक्तचाप नियंत्रण के लिए आवश्यक है। इस कारण से उच्च रक्तचाप की रोकथाम में यह सहायक होता है। पपीता, पपाया। हर रोज सुबह खाली पेट 250 ग्राम पका हुआ पपीता दो तीन महीने तक खाते रहने से उच्च रक्तचाप सही होता है। चुकंदर। चुकंदर में नाइट्रेट बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। नाइट्रेट शरीर में जाने पर नाइट्रिक ऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड संकुचित रक्त वाहिकाओं को खोलने में बहुत उपयोगी है, इसलिए चुकंदर का सेवन उच्च रक्तचाप और हृदय रोगों में किसी चमत्कार से कम नहीं। चुकंदर के सेवन से रक्त भी बनता है। ग्रेप्स, अंगूर। शरीर में एंटीऑक्सीडेंट और प्रो ऑक्सीडेंट दोनों पाए जाते हैं। यदि प्रो ऑक्सीडेंट ज़्यादा हो तो हृदय रोगों और कैंसर और अन्य घातक बीमारियों के जल्दी होने की संभावना बढ़ जाती है। लाल काले अंगूरों में एंटीऑक्सीडेंट की संख्या अधिक होती है, इसलिए काले अंगूरों के खाने से कैंसर और हृदय रोग कम होते हैं। हृदय रोगों में अंगूर का रस बहुत लाभकारी सिद्ध होता है। यह रक्त को जमने और उसके थक्के बनने से रोकता है, जिससे हृदय में रक्त का संचार सुचारू रूप से होता है। परिणाम स्वरूप हृदय रोग नहीं होते। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। समाज हित में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें, जिससे कि सभी लोग इस जानकारी से फ़ायदा उठा सके। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल Crazy India को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.